अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. Today our topic is flight in bird. Birds में डिफरेंट टाइप की फ़्लाइट्स होती हैं, ठीक है? लेकिन नो मैटर कौन सी भी फ़्लाइट है, जो बेसिक मैकेनिज़्म होगा ना, वो सेम होगा फ़्लाइट का, ठीक है? अब बर्ड विंग्स जो है ना बेसिकली एयर फॉयल बनाते हैं। अब एयर फॉयल क्या होती है? बेसिकली कह लें एक क्रॉस सेक्शनल शेप होती है, ठीक है, जिसकी वजह से लिफ्ट जो है ना वो मिल सकती है किसी चीज़ को। तो जो बर्ड विंग्स जो है ना वो एयर फॉयल बना लेते हैं। अब ये बात याद रखनी है, जो विंग्स का इंटीरियर मार्जिन होता है वो थिक होता है as compare to posterior margin. और इसके अलावा यहाँ पे हम विंग की अपर सरफेस और लोअर सरफेस का कंपैरिजन करेंगे। अपर सरफेस सरफेस जो बेसिकली होती है वो कन्वेक्स होती है, ठीक है, वहाँ से एयर तेज़ी से गुजरती है और एयर प्रेशर कम होता है। अपर सरफेस कन्वेक्स है, एयर फास्टली मूव करती है और वहाँ पे एयर प्रेशर कम होता है अपर सरफेस में। अब अगर हम लोअर सरफेस की बात करें तो वो कनकेव होगी, ठीक है। लोअर सरफेस क्या है, वो कनकेव होती है, वहाँ पे एयर जो है वो स्लोली पास करती है और वहाँ पे एयर प्रेशर ज़्यादा होता है। अब जब नीचे एयर प्रेशर ज़्यादा होगा तो क्या होगा कि बर्ड जो है वो ऊपर की तरफ मूव करेगा, उसको लिफ्ट मिलेगी। ये जो दो प्रॉपर्टीज़ हैं ना विंग्स की, ये बर्ड्स को लिफ्ट प्रोवाइड करती हैं, यानी ऊपर की तरफ मूव कराती हैं। सो अपर सरफेस कैसी होती है, कन्वेक्स होती है, वहाँ पे क्या होता है, एयर प्रेशर जो होता है बेसिकली वो कम होता है और वहाँ पे एयर फास्टली मूव करती है। जबकि लोअर प्रेशर लोअर सरफेस की बात करें तो वो कनकेव होती है, वहाँ से एयर स्लोली गुजरती है और एयर प्रेशर क्या होता है, ज़्यादा होता है। इसके अलावा यहाँ पे ना ये देखें आप, अब फोर्सेस कौन कौन सी हैं, ड्रैग फोर्स है, प्रोपल्सिव फोर्स है और एंगल ऑफ अटैक है। ये तीन चीज़ें नेक्स्ट हम यूज़ करेंगे। ड्रैग फोर्स कौन सी होती है, जब बर्ड आगे की तरफ मूव कर रहा होता है ना तो हवा जो है वो उसको पीछे की तरफ धकेलती है, यानी रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है, तो वो ड्रैग फोर्स होती है। इसके अलावा प्रोपल्सिव फोर्स कौन सी होती है, प्रोपल्सिव फोर्स वो होती है जो बर्ड आगे की तरफ लगाता है फ्लाई करने के लिए। अच्छा, अब लिफ्ट जो विंग्स क्रिएट करते हैं, हमने अपर और लोअर सरफेस की बात की ना, उससे जो लिफ्ट क्रिएट होती है वो बर्ड के वेट से ज़्यादा होनी चाहिए और वो फोर्सेस जो बर्ड को प्रोपेल करती हैं, यानी जो प्रोपल्सिव फोर्सेस हैं वो भी ज़्यादा होनी चाहिए देन द ड्रैग फोर्स, ताकि बर्ड जो है वो आगे की तरफ मूव कर सके। इसके अलावा angle of attack, angle of attack कब बनेगा, जब लीडिंग एज जो है विंग का, यानी जो स्टार्ट वाला एज है विंग का, वो अब कभी ऑन कमिंग एयर जो है उसके साथ मिलता है, यानी जो आगे की तरफ एयर आ रही है उसकी तरफ जो लीडिंग एज है विंग का, जब वो मिलता है तो क्या होता है, एंगल ऑफ अटैक क्रिएट होता है। यहाँ पे हम देखें एंगल ऑफ अटैक, ये देखें यहाँ पे आगे से फोर्स बेसिकली आ रही है इस साइड से फोर्स आ रही है, ठीक है, और ये लीडिंग एज के साथ मिलेगी तो यहाँ पे क्या होगा, एक एंगल क्रिएट हो जाएगा, जिसे हम क्या कहेंगे, angle of attack. Angle of attack increase होता जाएगा जैसे जैसे लिफ्ट इंक्रीज़ होगी, और एंगल ऑफ अटैक जैसे ही इंक्रीज़ होगा ना तो जो सामने की तरफ से एयर आ रही है ना वो टर्बुलेंट हो जाएगी, यानी बेतरतीब सी हो जाएगी। देखिए पहले तो जब एंगल ऑफ अटैक जो है वो, वो नॉर्मल था तो एयर जो है वो नॉर्मली मूव कर रही थी ऐसे, जैसे ही एंगल ऑफ अटैक ज़्यादा हुआ तो एयर जो है वो बेतरतीब सी हो गई, टर्बुलेंस क्रिएट हो गई। देखें वो कुछ बेतरतीबी से मूव करने लग गई। अब ये जो टर्बुलेंस है ना इसको कैसे कम करना है, इसके कम करने के लिए बर्ड्स में क्या होते हैं, एलोला, ठीक है, जिसे हम स्लॉट्स भी कहते हैं, एलोला या स्लॉट्स। एलोला क्या होते हैं बेसिकली आप कह लें कि ये स्मॉल फीदर्स होते हैं और ये क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं टर्बुलेंस को। Alveoli is the group of small feathers जिसको सपोर्ट कौन करती है, मीडियल डिजिट की बोन्स, और इसका काम क्या होता है, ये रिड्यूस करता है टर्बुलेंस को। अब जब लैंडिंग करनी होती है तो एंगल ऑफ अटैक ज़्यादा होता है, एंगल ऑफ अटैक ज़्यादा होगा तो अलोला एलिवेट हो जाएंगे, यानी अलोला का काम क्या होता है बेसिकली कि उन्हें टर्बुलेंस को कम करना है, और एंगल ऑफ अटैक ज़्यादा होगा, टर्बुलेंस ज़्यादा होगी तो अलोला जो है वो एलिवेट हो जाएंगे, टर्बुलेंस को कम करेंगे, बर्ड जो है वो लैंड कर जाएगा। लेकिन जब सोरिंग या फास्ट फ्लाइट होती है तो एंगल ऑफ अटैक जो है वो डिक्रीज़ हो जाता है और एलोला जो है वो बेसिकली रिड्यूस हो जाते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब ना बर्ड्स के देखें विंग के दो बेसिकली पार्ट हैं, डिस्टल पार्ट है और प्रॉक्सिमल पार्ट है। डिस्टल पार्ट जो है ना, यानी जो लीडिंग एज वाली साइड है वो ज़्यादा परपल्सिव फोर्स प्रोड्यूस करेगी, ठीक है, और ये ज़्यादा फास्टर मूव करेगा as compare to proximal part से, ठीक है। डिस्टल पार्ट और प्रॉक्सिमल पार्ट की हमने यहाँ बात की है। इसके बाद हम बात करेंगे स्ट्रोक्स की। स्ट्रोक बेसिकली दो तरह के हैं, पावर स्ट्रोक है एंड रिकवरी स्ट्रोक है। पावर स्ट्रोक को हम डाउन स्ट्रोक भी कहते हैं, यानी कि नीचे की तरफ ये स्ट्रोक होता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, लीडिंग एज डाउनवर्ड हो जाता है, यानी इसे हमने क्या कहा, डाउन स्ट्रोक। रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाएगी क्योंकि एंगल ऑफ अटैक जो है वो ज़्यादा हो जाता है, और इसमें फीदर जो है वो सेपरेट नहीं होते, इकट्ठे रहते हैं पावर स्ट्रोक में, यानी बर्ड के ऊपर ही होते हैं, फीदर्स अलग अलग शो नहीं होते हमें, और एयर जो है वो नहीं पास हो सकती पावर स्ट्रोक में। क्या क्या होता है पावर स्ट्रोक में, इसे हम डाउन स्ट्रोक भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि लीडिंग एज जो है वो डाउनवर्ड हो जाता है, रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाती है, फीदर्स जो हैं वो सेपरेट नहीं होते, बर्ड्स के साथ अटैच रहते हैं और एयर पास करना अलाउ नहीं होता। लेकिन रिकवरी स्ट्रोक इसके अपोजिट होता है, इसको हम क्या कहते हैं, अपवर्ड स्ट्रोक होता है। एंगल ऑफ अटैक जो है वो कम हो जाता है, रेजिस्टेंस जो है वो भी कम हो जाती है, फीदर्स जो हैं वो सेपरेट हो जाते हैं और एयर जो होती है वो पास हो जाती है। तो इसको हम क्या कहते हैं, रिकवरी स्ट्रोक।
इसके बाद टेल जो है वो भी फंक्शन करती है फ़्लाइट में, ये बैलेंसिंग प्रोवाइड करती है, स्टीयरिंग या ब्रेकिंग फंक्शंस जो हैं वो प्रोवाइड करती है। इसके अलावा जो लिफ्ट है उसको इन्हेंस करती है। हॉरिजॉन्टल फ्लाइट की बात करें तो टेल फीदर्स जो हैं वो स्प्रेड होके लिफ्ट इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से हॉरिजॉन्टल फ्लाइट में आसानी होती है। इसके अलावा जब बर्ड ने लैंड करना होता है तो टेल जो है वो नीचे की तरफ डिफ्लेक्ट कर जाती है और ब्रेकर के तौर पे काम करती है, एयर ब्रेक के तौर पे। इसके अलावा कुछ ऐसे बर्ड्स होते हैं जिनकी टेल जो होती है ना वो हाईली कह लें कि कलरफुल होती है, ऑर्नामेंटल होती है, ऑर्नामेंटेशन होती है उस पर। इसका क्या मकसद होता है? ताकि फ़ीमेल बर्ड जो हैं उनको अट्रैक्ट किया जा सके। तो ये बेसिकली टेल के फंक्शन हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम देखते हैं कि ना बर्ड्स की फ़्लाइट की कितनी टाइप्स हैं।